नमस्कार, मैं प्रिया धराधर तीस खबरों में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं देश प्रदेश की अब तक की प्रमुख खबरों को। भारत में कोरोना के मामले बढ़ते जा रहे हैं। पिछले 24 घंटे में दो लाख पचासी हजार नौ सौ चौदह नए केस दर्ज किए गए। वहीं राष्ट्रव्यापी टीकाकरण अभियान के तहत अब तक एक सौ तिरसठ दशमलव पांच आठ करोड़ टीके की खुराक दी जा चुकी है। देश में एक्टिव केस वर्तमान में बाईस लाख तेईस हजार अठारह है। रिकवरी रेट वर्तमान में तिरानवे दशमलव दो तीन प्रतिशत है। पिछले चौबीस घंटे में दो लाख निन्यानवे हजार तिहत्तर लोग ठीक हुए हैं। वहीं अब तक ठीक होने वालों की संख्या बढ़कर तीन करोड़ तिहत्तर लाख सत्तर हजार नौ सौ इकहत्तर हो गई है। भारत आज तिहत्तरवां गणतंत्र दिवस मना रहा है। इस मौके पर दिल्ली के राजपथ पर परेड का आयोजन हुआ। वायुसेना के पचहत्तर लड़ाकू विमानों ने इसमें हिस्सा लिया। अब तक का सबसे भव्य फ्लाई पास्ट आयोजित हुआ। फ्लाई पास्ट में Rafale, Jaguar, Sukhoi, Sarang, Apache, Dakota, M I सत्रह, चिनूक, डॉर्नियर एयरक्राफ्ट को शामिल किया गया। इस फ्लाई पास्ट के लिए सी एक सौ तीस J super Hercules transport aircraft ने भी उड़ान भरी थी। फ्लाई पास्ट के दौरान कॉकपिट से लाइव व्यू दिखाने के लिए दूरदर्शन से कोऑर्डिनेशन किया गया था। बिग बैश लीग में अक्सर बेहतरीन बल्लेबाजी और गेंदबाजी या फिर कैच देकर फैंस चौंक जाते हैं, लेकिन बुधवार को इन तीनों ही वजहों से हटकर एक ऐसी घटना हुई जिसने सभी को दंग कर दिया। एडिलेड स्ट्राइकर्स के खिलाफ चैलेंज मुकाबले में सिडनी सिक्सर्स को अपने असिस्टेंट कोच को फ्लाइंग इलेवन में शामिल करना पड़ा। पश्चिम बंगाल के राज्यपाल जगदीप धनखड़ ने बुधवार को कोलकाता के रेड रोड पर गणतंत्र दिवस के अवसर पर तिरंगा फहराया। इस अवसर पर सीएम ममता बनर्जी, विधानसभा अध्यक्ष विमान बनर्जी सहित गणमान्य लोग उपस्थित थे। लेकिन समारोह के बाद भाजपा के नेता और विधानसभा में विपक्ष के नेता शुभेंदु अधिकारी ने वीडियो के साथ एक ट्वीट किया, जिसमें आरोप लगाया गया कि सीएम ममता बनर्जी ने प्रोटोकॉल का पालन नहीं किया और राज्यपाल को समारोह स्थल पर रिसीव नहीं किया। भारत की महिला फुटबॉल टीम का एएफसी एशियन कप में सफर कोरोना के कारण खत्म हो गया है, जिससे उसके फीफा वर्ल्ड कप के लिए क्वालिफाई करने का मौका भी हाथ से चला गया है। टीम के हेड कोच थॉमस डेनरबी ने एशियन फुटबॉल परिसंघ को इसका जिम्मेदार ठहराया है और कहा है कि होटल के कर्मचारियों पर कोविड नाइन्टीन टेस्ट करने की ढिलाई की। स्वदेशी कोरोना वायरस टीके कोवैक्सीन का उत्पादन करने वाली कंपनी भारत बायोटेक के कृष्णा एल्ला और सुचित्रा एल्ला तथा कोविशील्ड विकसित करने वाली सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ India के साइरस पूनावाला तथा टाटा समूह के प्रमुख एन चंद्रशेखरन को देश की तीसरी सबसे बड़े नागरिक सम्मान पद्म भूषण से सम्मानित किए जाने की घोषणा की गई है। फिल्म निर्माता निर्देशक सुनील दर्शन ने कथित कॉपीराइट उल्लंघन के मामले में अल्फाबेट के सीईओ सुंदर पिचाई के साथ साथ गूगल के से संबंधित पांच अन्य लोगों के खिलाफ पुलिस केस दर्ज कराया है। कॉपीराइट उल्लंघन के मामले में सुनील दर्शन ने सबसे पहले कोर्ट में अपील की थी कि अब कोर्ट के आदेश पर सुंदर पिचाई सहित कुल पांच अन्य के खिलाफ अंधेरी ईस्ट में एमआईडीसी पुलिस ने मामला दर्ज किया है।
देश भर में हर घर नल का जल योजना को लागू करने वाले जिलों की सेंचुरी लगने वाली है। पंजाब के चौदह और गुजरात के दस जिलों को मिलाकर देश के विभिन्न राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के पंचानवे ज़िले हर घर जल जिला बन गए हैं। खास बात यह है कि जनवरी 2022 के शुरुआती 25 दिन में ही पंजाब के आठ और गुजरात के चार जिलों यानी बारह नए जिलों ने हर घर नल का जल जिला बनने में महत्वपूर्ण उपलब्धि हासिल की है। इसके साथ ही देश भर के छियालीस फ़ीसदी ग्रामीण घरों में नल से जल मिलने लगा है। भारत के पूर्व कप्तान Virat Kohli ICC one day ranking में दूसरे स्थान पर बरकरार है। भारत के स्टार बल्लेबाज विराट कोहली ने दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ हाल ही में संपन्न सीरीज़ में अच्छे प्रदर्शन के साथ आईसीसी वनडे बल्लेबाज की रैंकिंग में दूसरा स्थान बरकरार रखा है। गणतंत्र दिवस के दिन देश के लिए एक अच्छी खबर सामने आई है। केंद्रीय मंत्री ने ट्वीट करके कहा है कि अरुणाचल प्रदेश का लापता किशोर मिराम तारोन जल्द ही अपने देश लौटने लगा है। आपको बता दें कि मिराम तारोन 18 जनवरी को लापता हो गया था, जिसके बाद अरुणाचल प्रदेश के एक सांसद ने ट्वीट कर इस बात की जानकारी दी और सरकार को उस लड़के को बचाने की गुहार लगाई थी। फिर भारतीय सेना ने पीएलए से संपर्क साधा था। दिल्ली के राजपथ पर बुधवार को गणतंत्र दिवस परेड में पहली बार लोक अदालत को दर्शाने वाले एक झांकी का प्रदर्शन हुआ। राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण ने झांकी का विषय एक मुट्ठी आसमान लोक अदालत रखा था। झांकी के आगे के हिस्से में न्याय सबके लिए का विषय देखा गया। साथ ही हाथ की मुद्रा को प्रदर्शित किया गया, जो नम्रता, गारंटी और सुरक्षा का संकेत है। चीन पर नज़र रखने के लिए 2021 में खरीदे गए उच्च ऊंचाई वाले स्मारक ड्रोन के बढ़िया प्रदर्शन के बाद सेना और ऐसे ड्रोन खरीदने वाली है। इसको लेकर सेना ने एक भारतीय स्टार्टअप को ऑर्डर दे दिया है। रिपोर्ट्स बताती है कि हायर इंड्योरेंस और टेक्निकल फीचर के साथ स्विच स्मारक ड्रोन सेना द्वारा इस्तेमाल किए जा रहे हैं। एनटीपीसी और ग्रुप डी भर्ती परीक्षाओं पर रोक लगाने और छात्रों के हंगामे और आगजनी की घटनाओं के बाद रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने प्रेस को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि परीक्षा से संबंधित कोई शिकायत नहीं है। पहली बार राष्ट्रपति भवन में होने वाले पारंपरिक एट होम समारोह नहीं किया जाएगा। राष्ट्रपति भवन द्वारा गणतंत्र दिवस और स्वतंत्रता दिवस दोनों के अवसर पर यह रिसेप्शन दिया जाता है। दरअसल राष्ट्रपति के प्रेस सचिव अजय सिंह ने बताया है कि कोरोना महामारी के चलते इस बार गणतंत्र दिवस के अवसर पर रिसेप्शन नहीं किया जाएगा। बीमा कंपनियाँ आगामी आम बजट में आयकर अधिनियम की धारा 80 सी के तहत बीमा प्रीमियम के भुगतान पर अलग से एक लाख रुपए की छूट की मांग कर रही है, ताकि अधिक लोगों को बीमा के दायरे में लाया जा सके। बीमा कंपनी ये भी चाहती है कि स्वास्थ्य बीमा उत्पादों पर माल एवं सेवा कर की वर्तमान अठारह फ़ीसदी दर को घटाकर पांच फ़ीसदी किया जाए, ताकि ऐसे उत्पाद आम लोगों के लिए अधिक किफायती हो सके। तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की टोपी चौंकाने वाली रही। इससे पहले पीएम मोदी रंगीन साफा पहनते थे। इस बार प्रधानमंत्री ने जो टोपी पहनी उसे लेकर सोशल मीडिया पर चर्चा शुरू हो गई है। कई लोगों ने इस बात की पुष्टि की कि पीएम की टोपी का संबंध उत्तराखंड से है।
उत्तराखंड में जैसे जैसे चुनाव की तारीख नजदीक आती जा रही है, वैसे वैसे चुनावी सरगर्मी बढ़ती जा रही है। आरोप प्रत्यारोप का दौर लगातार जारी है। इस बीच मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी आज अपने निर्वाचन क्षेत्र खटीमा पहुंचे। कार्यकर्ताओं के साथ बैठक के बाद राज्य के मुख्यमंत्री ने कांग्रेस पर हमला करते हुए भाजपा सरकार की उपलब्धियां गिनवाई। सीएम ने कहा, साठ साल तक देश में एक पार्टी का शासन रहा और पिछले सात साल में लगातार भारत आगे बढ़ा और तरक्की हुई है। एनटीपीसी रिजल्ट को लेकर छात्रों में उठे विरोध पर रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने अभ्यर्थियों से शांति बरतने और रेलवे की संपत्ति को नुकसान न पहुंचाने की अपील की है। रेल मंत्री ने दिल्ली में हुई प्रेस वार्ता में कहा कि अभ्यर्थियों के विरोध के मद्देनजर गैर तकनीकी और रेलवे भर्ती बोर्ड के लेवल वन की परीक्षाओं पर रोक लगा दी गई है। उत्तीर्ण या अनुत्तीर्ण अभ्यर्थी की सुनवाई के लिए एक समिति का गठन किया गया है। यह समिति रेलवे मंत्रालय की रिपोर्ट देगी, जिसके बाद अभ्यर्थियों के हित में आगे फैसला लिया जाएगा। चीनी आर्मी द्वारा अगवा भारतीय युवा की जल्द देश वापसी की संभावना है। केंद्रीय कानून मंत्री किरण रिजिजू ने बताया है कि भारतीय सेना और चीनी आर्मी के बीच इस संबंध में बुधवार को वार्ता हुई, जिसके सकारात्मक परिणाम आए हुए हैं। पीएलए ने रिहाई के लिए जगह का सुझाव भी दिया है। कश्मीर में आतंकवाद को बढ़ावा देने वाले पाकिस्तान ने उल्टा भारत के खिलाफ जहर उगला है। संयुक्त राष्ट्र में पाकिस्तान के राजदूत मुनीर अकरम ने आरोप लगाया है कि भारत ने साल उन्नीस सौ नवासी से लेकर अब तक छियानवे हजार कश्मीरियों की जान ली है। देश के गृह मंत्री अमित शाह कल ग्रेटर नोएडा के तुगलपुर गांव में डोर टू डोर कैंपेनिंग करके उसके बाद शारदा विश्वविद्यालय कैंपस में कार्यकर्ताओं को संबोधित कर चुनाव की रणनीति पर चर्चा करने वाले हैं। आगामी चुनाव के मद्देनजर केजरीवाल 28 से 30 जनवरी तक पंजाब के दौरे पर रहेंगे। केजरीवाल जब पंजाब में होंगे तो वो जालंधर और अमृतसर समेत कई विधानसभा क्षेत्रों का दौरा करेंगे। पिछली बार जब वो यहां आए थे, उन्होंने बहुत सी घोषणाएं पंजाबियों के लिए की थी। उन्होंने यहां बिजली बिलों की, को जीरो पर लाने की बात कही थी। उन्होंने पिछले दिनों यहां तक कह दिया था कि पूरे देश में केवल एक आदमी यानी कि अरविंद केजरीवाल आपको बिजली बिल का जीरो पर ला सकता है। ये हमने दिल्ली में कर दिखाया और पंजाब में भी करेंगे। पोस्ट ऑफिस ने एक स्कीम की शुरुआत की है जो इन दिनों लोगों के लिए वरदान साबित हो रही है। पोस्ट ऑफिस की स्कीम में छोटा निवेश कर आप मोटी रकम कमा सकते हैं। पोस्ट ऑफिस की स्कीम में निवेश करने पर आपको सालाना पांच दशमलव आठ प्रतिशत की दर से ब्याज मिलता है। इस स्कीम में आप महज सौ रुपए की छोटी रकम से निवेश शुरू कर सकते हैं। हालांकि पोस्ट ऑफिस रिकरिंग डिपॉजिट में इन्वेस्टमेंट की कोई मैक्सिमम लिमिट तय नहीं है। Vehicle manufacturer Hyundai Motors India ने बीते साल यानी 2021 में भारत से अपने एसयूवी कार क्रेटा की कुल बत्तीस हजार सात सौ निन्यानवे यूनिट का एक्सपोर्ट किया। कंपनी ने बताया है कि बीते साल के दौरान क्रेटा की विदेशी बाजार में बिक्री सालाना आधार पर छब्बीस दशमलव एक सात फीसदी बढ़ गई है। साल 2020 में कंपनी ने पच्चीस हजार नौ सौ पंचानवे यूनिट का एक्सपोर्ट किया था। कंपनी ने इस दौरान एसयूवी की कुल बयालीस हजार दो सौ अड़तीस यूनिट का एक्सपोर्ट किया। महाराष्ट्र पब्लिक सर्विस कमीशन ने ग्रुप सी के 900 विभिन्न पदों पर आवेदन की अंतिम तारीख आगे बढ़ा दी है। अब 31 जनवरी तक अप्लाई किया जा सकता है। इस बारे में डिटेल से जानने के लिए आप एमपीएससी की आधिकारिक वेबसाइट पर भी जा सकते हैं। इसके लिए महाराष्ट्र पब्लिक सर्विस कमीशन की आधिकारिक वेबसाइट का पता है M P S C dot G O V dot I N.
पंजाब में विधानसभा चुनाव की तारीख में अब बस चंद दिन ही बचे हैं। इस बार तमाम पार्टियों के नेता जनता से बड़े बड़े वादे कर रहे हैं। पंजाब में आपके सीएम उम्मीदवार भगवंत मान ने भी आज अपने चुनावी वादे में कहा है कि अगर सूबे में आम आदमी पार्टी की सरकार बनती है तो राज्य को नशा मुक्त बनाने के लिए पुलिस को पूरी छूट दी जाएगी। गणतंत्र दिवस के मौके पर उदयपुर के अंतर्राष्ट्रीय स्वर्ण शिल्पकार इकबाल सक्का ने विश्व के सबसे लंबे भारतीय संविधान की विशेषताओं को गजल में लिखकर गुणगान किया है। विशेष बात तो यह है कि उन्होंने इन शायरियों को संविधान के प्रति के रूप में भी उकेरा है। आजादी की इस जयंती और गणतंत्र दिवस के उपलक्ष्य में स्वर्ण शिल्पकार ने अपनी कला कौशल के बारे में जानकारी दी और कहा है कि विश्वविख्यात संविधान के गौरव को सम्मान देने के लिए उन्होंने संविधान की विशेषताओं को गजल के रूप में लिखने का प्रयास किया है। 26 जनवरी के मौके पर छत्तीसगढ़ की कांग्रेस सरकार ने राज्य के कर्मचारियों को बड़ा तोहफा दिया है। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के मुताबिक राज्य सरकार के कर्मचारियों को अब सप्ताह में सिर्फ पांच दिन ही काम करना होगा। कहने का मतलब है कि कर्मचारियों के लिए हफ्ते के सात में से दो दिन साप्ताहिक अवकाश होगा। इसके साथ ही अंशदायी पेंशन योजना के तहत राज्य का अंशदान दस फीसदी से बढ़ाकर चौदह फीसदी करने का ऐलान किया गया है। भारत के तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस के मौके पर भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कई विदेशी हस्तियों को पत्र लिखा है। इसमें उन्होंने भारत के साथ जुड़ाव के लिए इन बड़ी हस्तियों का शुक्रिया अदा किया है और भविष्य में भी ऐसे मधुर संबंधों की उम्मीद जताई है। दिग्गज क्रिकेटर जॉन्टी रोड्स भी उन हस्तियों में शामिल है जिन्हें पीएम मोदी ने पत्र लिखा है। दक्षिण अफ्रीका के पूर्व बल्लेबाज जॉन्टी रोड्स ने गणतंत्र दिवस पर इस बधाई के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के प्रति आभार भी व्यक्त किया। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है हिमांशु कुमार, मुकेश कुमार, राजेश कुमार, लक्ष्मण कुमार, परवेज आलम, मंतोष राज, अजीत कुमार, पोरस, विवेक कुमार, सौरभ मिश्रा। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, जैसे कि आज देश भर में गणतंत्र दिवस मनाया जा रहा है, ऐसे में आपके अनुसार क्या आज के समय में हमारे संविधान में किसी तरह के संशोधन की जरूरत है या नहीं? अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। देश प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।